हेलो डियर पेरेंट्स, कैसे हो? जय माता दी। आज मैं आपके साथ आपके घर के नन्हे मुन्ने प्यारे से बेबी के लिए होममेड बेबी सेरेलेक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इस फूड को खाने से आपके बेबी को कई अन्य प्रकार के पोषक तत्व मिल जाएंगे, जैसे कि magnesium, आयरन, protein, calcium, fibre. और इस फूड को खाने से आपके बेबी का मानसिक और शारीरिक विकास बहुत ही अच्छे से होगा। तो चलिए फटाफट से इस healthy food को बनाना तैयार करते हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से हम सामग्री देख लेते हैं। एक स्मॉल साइज़ कटोरी के बराबर पोहा ले लिया है, एक स्मॉल साइज़ कटोरी के बराबर प्लेन ओट्स ले लिया है और एक स्मॉल साइज़ कटोरी के बराबर मुरमुरे ले लिए हैं। 10 से 12 मैंने काजू ले लिया है, 10 से 12 बादाम ले लिए हैं और 20 से 25 मखाने ले लिए हैं। अब सारी चीज़ों को दोस्तों अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। गैस की फ्लेम ऑन करते हुए गैस के ऊपर पैन रख लेंगे और गैस की फ्लेम लो कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से 2 मिनट तक गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। और दोस्तों इस फूड को आप अपने बेबी को खिलाएंगे तो एक महीने में आपके बेबी का वज़न 1 से 2 किलो आसानी से बढ़ जाएगा। और इस फूड को खाने से आपके बेबी का मानसिक विकास बहुत अच्छे से होगा और हड्डियों की मजबूती भी बनी रहेगी। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे 2 मिनट लगभग हो चुके हैं, सारी चीज़ें अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब दोस्तों गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और सारी चीज़ों को एक एक्स्ट्रा प्लेट में निकाल लेंगे और आधे घंटे तक सारी चीज़ों को अच्छे से ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर आप देख रहे होंगे सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब एक मिक्सी ग्राइंडर का जार ले लेंगे और इसका एक फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर दोस्तों आपका बेबी 6 महीने का है तो आप इस पाउडर को अच्छे से छान लीजिएगा और अगर आपका बेबी 10 महीने से ऊपर हो चुका है तो आप इसी तरीके से अपने बेबी को इस फूड को आसानी से दे सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे सारी चीज़ें अच्छे से पिस चुकी है। अब दोस्तों एक एयर टाइट कंटेनर ले लेंगे और पाउडर को इसमें ऐड कर लेंगे और इस पाउडर को आप अपने बेबी को हफ्ते में 1 से 2 बार दे सकते हैं और इस फूड को 15 से 20 दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देती हूँ इस फूड को किस तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक पतीला ले लिया है, 200 एम एल के करीब पानी ले लेंगे। आप चाहे तो पानी के बदले दूध भी ले सकते हैं। अब इसमें 4 चम्मच के करीब जो हमने पाउडर बनाकर तैयार किया था उसे ऐड कर लेंगे। अगर आपके बेबी की फूड की खाने की क्वांटिटी कम है तो आप पाउडर की क्वांटिटी भी कम कर सकते हैं। अच्छे से एक मिनट तक करछी की सहायता से मिक्स कर लेंगे ताकि इस फ़ूड में एक भी लम्स ना रहे। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो पाउडर है पानी में अच्छे से घुल चुका है, अब एक भी इसमें लम्स नहीं है। गैस की फ्लेम ऑन करते हुए गैस के ऊपर पतीला रख लेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे। लगभग दो मिनट तक अच्छे से इस फूड में उबाल आने देंगे। और यकीन मानिए दोस्तों, यह फूड बेबी को बहुत ही पसंद आता है। और अगर आपका बेबी 10 महीने से ऊपर हो चुका है तो आप इस फूड को अपने बेबी को आसानी से दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे दो मिनट लगभग हो चुके हैं और जो फूड है बनकर रेडी हो चुका है। अब गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और फूड को ठंडा होने देंगे। अब इसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पर आधा केला ले लिया है जिसे अच्छे से मैश कर लिया था। अब दोस्तों केले को फूड में ऐड कर लेंगे, करछी की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फूड को हम एक सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे और अपने शिशु को फूड खिलाने के लिए रेडी कर लेंगे। तो जो मेरी बेबी है वन ईयर की कंप्लीट हो चुकी है, उसी के लिए होममेड सेरेलेक बनकर तैयार हुआ है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरे द्वारा बताई गई healthy food की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन के थ्रू आसानी से मिल जाए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय माता दी।